इस बीच एक और बड़ी खबर आपको बता दे संजे सिंग को इमर्जिनसी वाट में लाया गया है हमारे स्वेयोगी अभे पराशल ज़ादा डीटेल के साथ इस खबर पर जुड़ गया है अभे इस पर और क्या जानकारी आ रही है देखिए बिल्कुल मिनाक्षी संजे सिंग को 24 घंटे के लिए ILBS जो अस्पताल है यहाँ पर लाया गया था लंग्स का यह हॉस्पिटल है और यहाँ पर अपसे थोड़ी दिर पहले सामने हॉस्पिटल के अंदर उनका इलाज चल रहा था यहाँ पर वो पहले भी अपने चे संजे सिंग का मेडिकल हो रहा है क्योंकि आज लगभग 12 बजे के आसपास की जानकारी दी गई है कि संजे सिंग को अस्पताल से डिस्चार्ज कर दिया जाएगा डॉक्टर राउंड पर आएंगे और राउंड पर आने के बार डॉक्टर से उनका जब चेक अप किया तो ज जो है जेल वैन खड़ी हुई है जैसे ही संजे सिंग को डिस्चार्ज किया जाएगा मेडिकल पेपर जो है वो रेडी हो जाएंगे जब यह सुनिश्चित कर लिया जाएगा जो जेल ऑथोर्टी के लोग यहां पर पहुंचे हुए है क्योंकि कस्टडी में संजे सिंग है जब यह बिल्कुल कंफर्म हो जाएगा कि वो मेडिकली फिट है उसके बाद ही उस मेडिकल रिपोर्ट के बाद संजे सिंग को इस जेल वैन में बठाया जाएगा और यहां से सिधा तिहार जिल ले जाएगा हाला कि जिस सरीके से जो ट्राइल कोट है उन्होंने जो कराना होगा और अगर कहीं बाहर जाते हैं तो कोट को जानकारी देनी होगी दो लाख रुपे के निजी मुचलके पर जो जमानाद दी गई है यह order जो है कोट का यहां से संजे सिंग पहले जाएंगे सिधा तिहार जेल और को जो जो order है उस order को लेके जो परवाना होता है त त्यार जेल उस ओर्डर को पूरी तरीके से रीड करेगा उसे जब पूरी तरीके से घीजी हैं जो तेहाड के ओफिशियल से 서pretndent के पास वो जमानत का ओर जाएगद और उस order को पूरी तरीके से पढ़ने के बाद संजे सिंग को आज शाम तक तिहाड जेल से रिहा कर दिया जाएगा फिलाल उनका emergency जो है ILBS अस्पताल की यहाँ पर उनका फिलाल medical कराया जा रहा है क्या यह रूटीन प्रक्रिया होती है भाई क्यूंकि उनको आप कह रहे हैं कि अभी उनका medical कराया जा रहा है अब तो इसमें medical में कितना वक्त लगेगा और क्या यह रूटीन प्रक्रिया होती है जैसे कि जब भी किसी को हिरासत में लिया जाता है तब उनका medical कराया जाता है तो ठीक बैसे रहाई से पहले भी एक बाद मेजिकल कराया जा रहा है देखें बिल्कुल मिनाक्षी यह रूटीन प्रक्रिया है जैसे ही किसी भी कैदी को जब गरफतार किया जाता है किसी आरोपी को तो गरफतार करने के बाद भी कोट लाने से पहले और अगर जमानत हो गई है क्योंकि जमानत हो गई है लेकिन फिलाल वो custody में है तिहार जेल के पास अभी कोई order नहीं पहुंचा है क्योंकि अभी अभी session court ने ये order दिया है order जब तक जेल जाएगा वो custody में है और ये rule होता है कि अस्पताल से वापिस तिहार जेल ले जाने से पहले एक medical कराया जाता है कि अगर किसी ROP को किसी कैदी को जेल ले जाए जाएगा तो उसका स्वास्त कैसा है उसकी तब्या ठीक है या नहीं ठीक है वो जेल ले जाने लायक है या नहीं है ये तमाम parameters जो है चेक किये जाते है रूटीन पिरकरिया है क्योंकि संजे सिंग को पहले से medical कुछ problem है खास तोर पर ये अस्पताल जो है ये lungs का अस्पताल है यहाँ पर उनकी पत्नी ने कहा कि उनका check-up जो है यहाँ पर चलता रहता था इसलिए जब उन्हें कुछ problem हुई तो उन्हें एक रूटीन चेक-प के लिए अस्पताल जो है 24 घंटे के लिए जेल अथोर्टी लेकर आई और इसलिए अब एक medical check-up करवाया जा रहा है और सुंभावना ये है जैसे हमारे स्वायोगी अभय पर आशर बता रहे हैं कि संजे सिंग आज शाम तक जेल से बाहर आज आएंगे फिर